हेलो दोस्तों, मैं Mukesh Dhingra अपने यूट्यूब चैनल desi Cocktail में आप सभी का स्वागत करता हूँ। तो आज हम बात करेंगे Indian army के बारे में। तो आप लोग जानते ही होंगे कि Indian army की लाइफ में उनका कितना स्ट्रगल होता है, वो अपनी लाइफ में कितना स्ट्रगल करते हैं। मुझे इसके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी है जो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो दोस्तों, आप लोग तो ये जानते ही होंगे कि Indian army है, जो जवान है हमारे, उन्हें गवर्नमेंट क्यों विस्की या जो रम है वो सर्व करती है, उन्हें ड्रिंक क्यों सर्व किया जाता है, इस बारे में मैं आपको थोड़ी बहुत जानकारी दूंगा। क्योंकि ये जो सियाचिन है और दूसरी बात ये जो लेह लद्दाख है, इनके ऊपर हमारे जो सैनिक हमेशा तैनात रहते हैं और ये जीरो डिग्री है, ज़मीन से चालीस पचास हज़ार फुट ऊपर ये पहाड़ है, जहाँ वो इतनी ठंड होती है कि आप जैसा बंदा क्या हम कोई सहन नहीं कर सकेंगे, एक घंटा नहीं खड़ा रह सकेंगे और उनको पूरा दिन पूरी रात वहाँ तैनात रहना पड़ता है हमारी हमारे रक्षा के लिए। और इसलिए अगर वहाँ इतनी ठंड होती है कि बर्फ़ ही बर्फ़ चौबीस घंटे गिरती है, तो इसलिए गवर्नमेंट है वो इन्हें रम थोड़ी सर्व करती है, क्योंकि इससे उनका शरीर है वो गर्म रहे। रम रम काफ़ी गर्म होती है, आप ये जानती होंगे। तो इसलिए जो हमारे इंडियंस आर्मी है उसे कुछ टाइम ऐसा थोड़ा बहुत घंटों के बाद एक थोड़ा रम दिया जाता है, जिससे वो अपनी शरीर को फिट रखे और ताकि हमारी देश की रक्षा करे। तो गाइस, मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जो सियाचिन और जो लेह लद्दाख है, ज़मीन से कई ऊपर है, तो वो जो पहाड़ है वह चौबीस घंटे बर्फ़ गिरती है। तो बस इसके लिए उन्हें ये जो मैंने कहा रम दी जाती है शरीर गर्म रखने के लिए। और एक बात कि अपने इंडिया में, हमारे हिंदुस्तान में कई त्यौहार आते हैं, हमेशा थोड़े दिन के बाद एक ना एक त्यौहार आता रहता है। तो क्या होता है, उन जो त्यौहार के दिन है, अगर आप अगर फैमिली से दूर हो, इधर हम कहाँ भी हो तो हमारे उस त्यौहार में हमें हम, हम अपनी फैमिली को ज़रूर याद करते हैं। तो ऐसे ही ये सैनिक हमारे से कोसों मील दूर है, पहाड़ों पर कहाँ कहाँ काम कुछ, तो वो उस दिन अपसेट हो जाते हैं, उनका मूड होता है जो त्यौहार के दिन एकदम ये हो जाता है कि उनको घर की याद आती है, तो गम हो सब ये हो जाते हैं, उनके शरीर प्रॉब्लम, बेचारे बहुत टेंशन में आ जाते हैं। क्या त्यौहार का जो रहता है वो उनको अपनी फैमिली याद आती है। तो ऐसे में क्या होता है कि अपना चलो जो गवर्नमेंट क्या करती है, सरकार हमारी उनको सर्व करती है, जो नहीं पीते उनको कुछ कोल्ड ड्रिंक या कुछ चॉकलेट ड्रिंक देते हैं जो नहीं पीते, और जो पीते हैं उनको विस्की रम सर्व की जाती है, ताकि वो सब मिलकर एक साथ इंजॉय करें, गाने गाते हैं, सॉन्ग गाते हैं, इंजॉय करते हैं। वो थोड़ा बहुत तो वो उनका भी हक बनता है वहाँ इंजॉय करने का। हम अपना यहाँ अपनी फैमिली के साथ इंजॉय करते हैं और वो बेचारे अपने पहाड़ों पर अपने दोस्तों के साथ बस वो थोड़ा बहुत ड्रिंक करके इंजॉय करते हैं।
एक और बात मैं आपको ये बताना चाहता हूँ दोस्तों कि हमारी जो गवर्नमेंट है वो हमारे जवानों को सब्सिडी देती है, तो वो जाकर उनकी अपनी कैंटीन है, मिलिट्री कैंटीन से जाकर वो एक शराब खरीद सकते हैं कम रेट में, यानी कम उनको काफ़ी रेट कम मिलता है जो गवर्नमेंट की तरफ से उन्हें दी जाती है। और वो जो है वो अपना जो कोटा रहता है जो मंथली वो पीते हैं, लेकिन वो ज़्यादा भी नहीं पी सकते उनको, क्योंकि ड्यूटी भी ज्वाइन करनी रहती है। अगर वो ड्यूटी में ज़्यादा पीते हैं, कुछ ज़्यादा हो जाए या कुछ थोड़ा बहुत कुछ कर दे, तो उनको ड्यूटी से सस्पेंड भी किया जाता है। और वो अपने लिमिट में ही ड्रिंक करते हैं, ऐसे नहीं कि वो ज़्यादा पीते हैं। उनको पूरा अपना ध्यान भी देना पड़ता है, अपने ड्यूटी का ध्यान देना पड़ता है, अपनी वर्दी के ध्यान देना पड़ता है। इसलिए वो जो जो भी करते हैं लिमिट में करते हैं। और दोस्तों ये जो परंपरा मैंने आपको बताई शराब की, ये कई सालों से चलती आ रही है। ब्रिटिश जो थे वो भी अपने सैनिकों को शराब पिलाते थे वार के टाइम। दूसरी बात, जो महाराजा राजा लोग थे पहले, तो वो पहले कितने साल पहले वो जब वो लड़ाई तलवारों से लड़ते थे, तब भी वो लड़ाई के पहले महाराजा लोग उन्हें थोड़ा बहुत ड्रिंक देते थे ताकि वो लड़ते समय बेधड़क लड़े, क्योंकि उन्हें ऐसा लड़ना रहता था कि सामने सामने देखना पड़ता था, सर काटना, हाथ काटना, पैर, तो वो इतनी सब ये भयंकर जो देख सकते हैं मौतें ऐसे, तो इसलिए उसे थोड़ी सी उन्हें सर्व की जाती है शराब। और वो नशे में आदमी, आपको मालूम है एक बार आदमी को जब नशा हो जाता है तो वो बेधड़क सब कुछ कर, कर सकता है, कुछ भी हो, नशे के बाद आदमी थोड़ा अपने आप से दूर रहता है, तो वो फिर उनको ऐसे लड़ना पड़ता है, तो हिसाब से तब से वो शराब का सेवन करते हैं। और आज भी हमारी गवर्नमेंट मिलिट्री को वार के टाइम या कुछ ऐसे हो तो कुछ टाइम ऐसे कि उसे शराब जो है शराब वो सर्व करती है। तो चलिए दोस्तों, आपको मेरी ये जानकारी कैसे लगे मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएं। और एक शायरी के साथ मैं अपना वीडियो समाप्त करता हूँ दोस्तों। दोस्तों फौजी भी क्या कमाल के होते हैं, अपने बटुए में परिवार रखते हैं और अपने दिल में सारा हिंदुस्तान रखते हैं। फिर मिलेंगे एक बहुत जल्द एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और गाइस मैं आपको जाते जाते सिर्फ यही कहूँगा कि भगवान से यही दुआएं करें कि हमारे जो जवान हैं हमेशा खुश रहे और उनको भगवान लंबी उम्र दे। गुड बाय दोस्तों।